इसे कौन नहीं पहचानता? ये है रोटी यही तो है वो कारण जिसके लिए मनुश्य दिन रात कड़ा परिश्रम करता है जिसे देखा जाए यदि ये रोटी यूँ ही मिल जाती तो मुनुश्य कदाचित कुछ कार्य ही नहीं करता कश्ट नहीं करता जीवन में परिश्रम ही नहीं करता इसे एक बात तो है कि रोटी केवल भूख ही नहीं मिटाते जीवन की बड़ी सी बड़ी सीख दे जाती अब तरिक सोची कि रोटी आपको स्वादिष्ट केवल तभी लगेगी रोटी आपके स्वास्ते के लिए अच्छ जब ये दोनों और से ठीक से से की जाएंगे हैं है नहीं हमारे जीवन में संबंध भी कुछ इसी प्रकार होते हैं तेरी दोनों और से अच्छे से निभाएं जाएं तभी आपको आनंद देते हैं इसलिए केवल पानी के लिए अतुर ना रहें लौटानी में भी विश्वास रखें कि जब एक संबंध में दोनों और से प्रीम होगा दोनों और से करुणा होगी कुछ करने की चाह होगी तभी वो संबंध आपको जीवन में आनंद देगा तो जब जब रोटी खाएं समरंड करें कि आपको आपके संबंधों को भी इसी प्रकार मतुर बनाना मन प्रसंद नहों कर बोले करें राधे राधे झाल